हाई फ्रेंज आज आप लोगों के साथ शेयर करने बली हूँ डिजाइना लटकन तो इसके लिए मैंने फ्रेबिक ले लिया है और फ्रेबिक के चोड़ाई लिया है मैंने 3.5 इंच और लंबाई में लिया है 7 इंच और उसको डेकोरेट करने के लिए मैंने लेज ले लिया है आप लोग चाहे तो सिंपल भी रख सकती है यह लटकन तो मैंने इस तरह से लेज दे दिया है क्योंकि जो लटकन है बहुती सिंपल था फ्रेविक इसलिए मैंने वाइट कलर का लेज लगा रही हूँ तो यह जो लेज है वो मैंने इस तरह से तीनीयों और लगाक याँ है करें इसका लगा लिया है लेज को और उसकी ऊपर में एक काटन का फ्रेविक दे दूंगी क्योंकि जो मेंन फ्रेविक है अच्छा नील होता है सिलाई बगरा तूट जाता है मतलब खूल जाता है इसलिए मैंने जो अस्तर का फ्रेविक रहे था ना छोटा टुकड़ा वो भी लगा लिया है इसकी किनारे किनारे पे और उर्ता करते हुए जो किनारे का लेज है लेज को मैं उर्ता कर लिया है और उसकी किनारे किनारे पर मैं सिलाए कर देख सकती हो और extra प्लियर को मैंने cut कर लिया है और एक line मेंने draw कर लिया है इसमें भी layers लगाऊंगी तो आप लोग layers को इसी तरह से लगाना बहुत लोगों को layers लगाना नहीं आती है न सही तरीके से तो मैं आप लोगों को देशे दिखा रही हूँ, आप लोग वेसे ही लगाना और जितना लंबाई और चोड़ाई में लिया है लटकन के लिए आप लोग भी इतना ही लेना तो आप लोगों का जो लटकन है बहुत ही खुब सुरत लगेगा तो मैंने तीन लेयर दिया है इस तरह से ब्लेस का अभी डोरी ले लूँगी डोरी को इस तरह से मीडिल में रखुँगी और उसको इसी तरह से रख दूँगी और किनरे पर में एक सिलाइ कर दूंगी तो आप लोग देख सकते हूं किनारे पर मैंने एक सिलाए कर दिया है तो और ये साठ से भी किनारे से मैंने थोड़ा से सिलाए कर लूँगी खिनारे और अभी उसको ऊल्टा कर लूँगी और जो लाटखा ने वो फुला सा देखनी के लिए उसके अंदर में चोटा चोटा जो फ्रेविक है फ्रेविक इस तरह से अंदर रख दूंगी और किनरे किनरे पर सिलाय कर लूंगी और यह जो लटकन है बहुत ही ट्रेंडिंग चलिए और बहुत ही अच्छा लगता है यह लटकन लगाने से और यह लटकन लगाने वाला जो ब्लाव से बहुत दिजाइनर ब्लाउस है बहुत ही खुपसूरत है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी वीडियो की लस में और यह जो ब्लाउस है वो सविबस अची ब्लाउस है तो मेरा जो लटकन है वो कंप्लेट हो गया है दोनों लटकन मैं इसी तरह से बना लिया है तो यह है ब्ल करने शेयर करने मेरी चैनल को सस्क्राइब भी कर जाने और भी अची ची वीडियो पाने के लिए सो बाइ ठैंक्स पर वाचिंग मिल तू नेक्स्ट वीडियो पे